जय हिंद दोस्तों, welcome back Saraswati Gyan. और आज हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं परिणामित्र transformer ke bare mein. तो इस वीडियो में आपको परिणामित्र से संबंधित संपूर्ण जानकारियां आपको टोटल एक ही वीडियो में मिल जाएगी। अगर इसमें पूरी जानकारी आपको नहीं मिल पाती तो हम इसकी सेकंड वीडियो पे आपको जरूर लेकर आएंगे। तो इस वीडियो में जो इलेक्ट्रीशियन और इलेक्ट्रॉनिक्स ट्रेड से जो ITI कर रहे होते हैं उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्ध हो सकती है ये वीडियो। तो इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और वीडियो में कमेंट करके बताइए कि वीडियो आपको कैसी लगी। तो सबसे पहले हम ट्रांसफार्मर की संरचना के बारे में देख लेते हैं। संरचना को देख लेते हैं किस प्रकार का हमारा ट्रांसफार्मर दिखता है। तो आपने देखा होगा हमारे आसपास गांव शहर में लगे होते हैं ट्रांसफार्मर, जिनसे हमारे गांव में या शहरों में बिजली आती है। तो आपने देखा होगा फर्स्ट जो फोटो दिख रही है आपको, ये पोल पर आप लगे हुए देख सकते हैं। और सेकंड जो चित्र आपको दिख रहा है उसमें उसकी संरचना और उसके भाग को दिखाया गया है। तो जैसे दिखाया गया है conservator tank, breather, main tank, tank cover आदि, ये सब उसके बाहरी आवरण को दिखाया गया है। तो सबसे पहले हम ट्रांसफार्मर के जो होते हैं कुछ महत्वपूर्ण सिद्धांत के बातों को जान लेते हैं जो हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण और हर पेपर में पूछा जाता है। जैसे कि सबसे पहली हमारी हो जाएगी कि ट्रांसफार्मर जो होता है अन्योन्य प्रेरकता मतलब कि म्यूचुअल इंडक्शन के सिद्धांत पर कार्य करता है। आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों वर्ड याद करने होंगे क्योंकि कुछ हिंदी के जो वर्ड होते हैं वो ज़्यादा कठिन होते हैं, इसलिए हमें इंग्लिश के भी वर्ड उनके कुछ याद करने होंगे। जैसे कि म्यूचुअल इंडक्शन के सिद्धांत पर कार्य करता है। दूसरा जो जाएगा हमारा फैराडे के नियम पर आधारित है। और तीसरा जो जाएगा हमारे ट्रांसफार्मर एक स्टैटिक मशीन है। स्टैटिक बोले तो हिंदी में बोलते हैं इसको स्थैतिक, मतलब कि स्थिर मशीन है, मतलब कि इसमें कोई घूर्णन वाली मतलब चीज़ें नहीं होती हैं, घूर्णन वाली समस्याएं नहीं होती हैं इसमें, मतलब कि ये एक स्टैटिक मशीन है, मतलब कि ठीक है। अब इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि ट्रांसफार्मर की चौथी बात कर लेते हैं कि ट्रांसफार्मर जो होता है हमारा सिर्फ एसी पर ही कार्य करता है, डीसी पर कार्य नहीं करता है। अगर हम इसको डीसी पर कार्य करने के लिए अगर डीसी इसको देते हैं तो ये डीसी क्या हो जाएगा, जल जाएगा, ये ट्रांसफार्मर हमारा क्या हो जाएगा, जल जाएगा, ठीक है। अब पांचवी बात में हम देखते हैं कि ट्रांसफार्मर के द्वारा जो होती है विद्युत ऊर्जा को एक परिपथ से दूसरे परिपथ में जो होता है स्थानांतरित किया जाता है। इसमें जो होती है प्राइमरी सेकेंडरी जो कॉइल होती हैं वगैरह, उसके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे तो आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो अभी आपको हम चित्र के माध्यम से समझाते हैं कि किस प्रकार से हमारा ट्रांसफार्मर होता है। जैसे कि आपने देखा होगा जो रेड कलर में दिख रही है हमारी प्राइमरी वाइंडिंग होती है। यहाँ से हम प्राइमरी वोल्टेज हम यहाँ से अप्लाई करते हैं, प्राइमरी करंट यहाँ से अप्लाई करते हैं। और सेकेंडरी वोल्टेज में हमें सेकेंडरी करंट मिलता है, सेकेंडरी वोल्टेज मिलता है, हमें सेकेंडरी वाइंडिंग में मिलता है। इस तरह हमारा ट्रांसफार्मर होता है जो म्यूचुअल इंडक्शन के सिद्धांत पर कार्य करता है। तो इसके बारे में और आगे देख लेते हैं कि ट्रांसफार्मर की जिस वाइंडिंग को एसी सप्लाई से संयोजित करते हैं उसे क्या कहते हैं, प्राइमरी वाइंडिंग कहते हैं। और जो हमारी दूसरी वाइंडिंग थी हमारी सेकेंडरी वाइंडिंग, तो सेकेंडरी वाइंडिंग जो होती है उसको विद्युत भार के साथ संयोजित किया जाता है, तो उसको क्या बोलते हैं हम, सेकेंडरी वाइंडिंग कहते हैं। तो इस तरह अगर आपको समझ में आ रही होगी ये वीडियो तो बहुत ही अच्छे से समझिएगा। अगर आप कॉपी पेन लेकर बैठे हैं तो आप इनको नोट डाउन करते जाइएगा क्योंकि ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकती है। तो वोल्टेज जो होता है, वोल्टेज और धारा को ये घटाता बढ़ाता है। कौन? ट्रांसफार्मर जो होता है वोल्टेज और धारा को घटाता है, लेकिन फ्रिक्वेंसी को घटाता नहीं है, वह घटाता बढ़ाता नहीं है। अब देख लेते हैं, तो ट्रांसफार्मर जो होता है हमारा प्रत्यावर्ती धारा वोल्टेज को समान आवृत्ति, मतलब कि हमारी फ्रिक्वेंसी नहीं बदलती है, ठीक है। तो उच्च वोल्टेज से जो होता है निम्न वोल्टेज में कर देता है, अगर उच्च से निम्न में कर रहा है तो धारा क्या हो जाएगी, उच्च हो जाएगी, ठीक है। अगर निम्न वोल्टेज से उच्च वोल्टेज में कर रहा है तो धारा हमारी क्या हो जाएगी, निम्न हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरह आपको समझ में आ रहा होगा। ट्रांसफार्मर को जो होता है बूस्टर के तौर पर भी कार्य में लिया जा सकता है। अब इसकी संरचना हम देख लेते हैं। सबसे पहले ट्रांसफार्मर की जो कोर होती है, ट्रांसफार्मर जो हमारा होता है कोर से मिलकर बना होता है। तो कोर जो होती है हमारी सिलिकॉन युक्त लोह मिश्र धातु की परतों को जो होता है एकत्रित करके बनाया जाता है। जो कोर होती है हमारी पतली पतली सिलिकॉन युक्त लोह मिश्र धातु से जो होती है बनाई जाती हैं। अब इसकी जो परत जो होती है उनको इंसुलेटिंग वार्निश की परत चढ़ा दी जाती है उनके ऊपर, ठीक है। इनके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे कि क्यों चढ़ा दी जाती है, ये सब इनके बारे में हम चर्चा, जिन्हें हम क्या कहते हैं, लेमिनेशन भी कहते हैं। अब लेमिनेशन की जो मोटाई जो होती है 0.28 से 0.35 mm होती है, जो हम लेमिनेशन उसके ऊपर चढ़ाते हैं। तो इससे टोटल हमारी जो पत्ती की मोटाई जो हो जाती है, पत्ती बोल दें या स्ट्रिप बोल दें उसको, तो उसकी मोटाई जो हो जाती है टोटल जो हो जाती है 0.35 से 0.5 mm तक जो होती है हो जाती है। तो ट्रांसफार्मर में जो होती है ये स्ट्रिप बोल सकते हैं या पत्तियां जो होती हैं, कोरें जो होती हैं EILU आकार की जो होती हैं ये प्रचलित कोरें प्रयोग की जाती हैं। इसके हम आगे आपको डायग्राम दिखाएंगे। ट्रांसफार्मर के कोर में जो होती है अधिकतम उष्मा होती है, ये हमें पता है। गुंजन हमें का मुख्य कारण जो होता है इनकी ट्रांसफार्मर के जो होती है लेमिनेशन जो होती है ढीली हो जाती है, इसको ही हम क्या कहते हैं, चुंबकीय विरूपण कहते हैं। तो आपको ये चित्र में जैसे आपको दिख रहा होता है कि जैसे ये छोटी एक एक पत्ती है, इसी से मिलकर हमारा जो होता है ट्रांसफार्मर बनता है। जैसे कि आपको सेकंड डायग्राम में दिख रहा होगा, जैसे ई शेप की जो हमारी एक पत्ती है और एक आई शेप की हमारी पत्ती दिख रही है, इस पर लेमिनेशन किया हुआ है। इन पत्तियों को जोड़कर जो होता है एक हमारा ट्रांसफार्मर का जो होता है निर्माण किया जाता है। तो इस तरह हमारे एक ट्रांसफार्मर बन जाता है। अब ट्रांसफार्मर का हम जो होते हैं वर्गीकरण देख लेते हैं कि किस आधार पर किन किन ट्रांसफार्मर में बांटा गया है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि उपयोग के आधार पर हमारे ट्रांसफार्मर जो होते हैं तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? पावर परिणामित्र हो जाएगा, दूसरा हो जाएगा उपयंत्र परिणामित्र हो जाएगा, और तीसरा जो हो जाएगा स्व परिणामित्र हो जाएगा, ठीक है, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं ऑटो ट्रांसफार्मर, ठीक है। तो उपयंत्र परिणामित्र के भी हमारे दो प्रकार होते हैं। कौन कौन से होते हैं? तो धारा परिणामित्र होती है और हमारी विभव परिणामित्र होता है। इस तरह हमारे ये टोटल हमारे कितने हो जाएंगे, मतलब हमारे जो हो जाएंगे चार परिणामित्र हो जाएंगे उपयोग के आधार पर। मतलब हम अगर पढ़ेंगे तीन परिणामित्र हैं, मतलब कि टोटल इसमें उपयंत्र में दो आ जाते हैं, तो इस तरह हमारे चार परिणामित्र हो जाएंगे। तो सबसे पहले हम पावर परिणामित्र के बारे में समझेंगे, उसको थोड़ी सी उसकी कार्यविधि को जानेंगे, कैसे कार्य करता है, क्या कार्य करता है। तो पावर परिणामित्र जो होता है इसका प्रयोग होता है विद्युत सप्लाई, जो विद्युत सप्लाई जैसे विद्युत जनरेटिंग, जहाँ पे विद्युत हमारी पैदा की जाती है वहाँ से हमारे पास तक लाने के लिए, मतलब कि शहरों तक लाने के लिए, शहरों में जो उपस्थित जो विद्युत उपकेंद्र होते हैं वहाँ तक पहुँचाने के लिए इसका पावर परिणामित्र का जो होता है प्रयोग किया जाता है। तो वहाँ पे हमारे जैसे यहाँ पे विद्युत जो हमारा उत्पादन केंद्र है वहाँ से 11 किलो वोल्ट को ट्रांसमिशन हेतु जो होता है 132, 220 अथवा 440 किलो वोल्ट में जो होता है Step up किया जाता है। अब जो आप सोचेंगे 11 किलो वोल्ट था, इसको 132, 220 या 440 किलो वोल्ट में क्यों Step up कर दिया? इसका उद्देश्य ये होता है कि उच्च वोल्टेज में परिवर्तित करने का मुख्य उद्देश्य जो होता है पावर हानि को न्यूनतम करना होता है। आपने पढ़ा होगा कि जब हम वोल्टेज को बढ़ा देते हैं तो धारा जो होती है वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है। ओम का नियम आपने पढ़ा होगा। तो धारा जो कम हो जाती है तो हमारी जो पावर जो हानि होती है, वो हमारी ट्रांसमिशन में जो हानि होने वाली होती है वो कम से कम होती है। इसलिए जो होती है Step up करके जो होता है वोल्टेज मतलब कि ट्रांसमिशन किया जाता है। अब इसके बाद हम बात करेंगे दूसरा जो हमारा हो जाएगा उपयंत्र परिणामित्र, मतलब कि इसको इंग्लिश में बोलते हैं इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफार्मर। तो इसका प्रयोग जो होता है हमारा इसी परिपथ में उच्च धारा तथा उच्च वोल्टेज को मापने हेतु प्रयोग किया जाता है। तो इसके हमने दो प्रकार पढ़े हुए हैं कि धारा परिणामित्र और विभव परिणामित्र। तो धारा परिणामित्र के बारे में सबसे पहले जान लेते हैं। तो इसका प्रयोग जो होता है उच्च धारा मापने के लिए किया जाता है। यह इसे हम सीटी मतलब कि करंट ट्रांसफार्मर कहते हैं, ठीक है। जो होता है ये एक Step up ट्रांसफार्मर है और इसमें जो होता है 0 से 5 एम्पियर का जो होता है सेकेंडरी वाइंडिंग में एक अमीटर लगा होता है। मतलब इसकी सेकेंडरी की जो होती है रीडिंग जो होती है 0 से 5 एम्पियर तक होती है, ठीक है। अब इसके बाद हम बात करेंगे पोटेंशियल ट्रांसफार्मर की, जिसको हम पीटी भी बोलते हैं। तो जिस उपयंत्र को हम उच्च वोल्टेज मापने के लिए उपयोग करते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, विभव परिणामित्र भी बोल सकते हैं या पोटेंशियल ट्रांसफार्मर भी बोल सकते हैं, ठीक है। इसको हम पीटी कहते हैं, इसको वोल्टता या विभव परिणामित्र कहते हैं, ठीक है। तो ये जो परिणामित्र हमारा विभव परिणामित्र जो हो जाएगा एक Step down परिणामित्र हो जाएगा, ठीक है। इसकी सेकेंडरी वाइंडिंग में जो होता है एक 0 से 110 वोल्ट का जो होता है एक वोल्टमीटर यूज करते हैं। तो आप अगर चित्र में आपने अगर आईटीआई कर रहे हैं तो आप चित्र में इसको देख सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ रहा होगा। अगर आपको समझ में अच्छे से आ रहा है और कुछ गलती हो रही है हमारे द्वारा तो आप इसको कमेंट में करके जरूर बताइएगा, जिससे हम आगे और सुधार कर सकें, आपके लिए और अच्छी से अच्छी वीडियो ला सकें। तो इसके बाद हम बात करेंगे ऑटो ट्रांसफार्मर की। तो सबसे पहले इसके बाद बात करते हैं किस सिद्धांत पर कार्य करता है। ये स्वप्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है और ऑटो ट्रांसफार्मर की सबसे अच्छी विशेषता है कि इसमें सिर्फ एक वाइंडिंग होती है, ठीक है। ऑटो ट्रांसफार्मर में जो होता है प्राथमिक और द्वितीयक वाइंडिंग जो होती है एक साथ चुंबकीय व विद्युतीय दोनों रूपों से जुड़ी होती हैं, जबकि हमारे जो सामान्य ट्रांसफार्मर होते हैं स्वप्रेरण को छोड़कर, मतलब कि स्व परिणामित्र को छोड़कर वो सिर्फ हमारे चुंबकीय रूप से ही जुड़े रहते हैं, मतलब कि प्राइमरी और सेकेंडरी वाइंडिंग जो होती है चुंबकीय रूप से ही जुड़ी रहती है। अब इसकी बात करेंगे हम, बात हमारा दूसरा प्रकार हो जाएगा फेज की संख्या के आधार पर ट्रांसफार्मर का वर्गीकरण। तो इसके दो प्रकार हैं, कौन कौन से हो जाएगा हमारा सिंगल फेज और दूसरा हो जाएगा हमारा थ्री फेज। तो सिंगल फेज जो होता है एक फेज युक्त एसी सप्लाई पर कार्य करने वाले परिणामित्र को जो बोलते हैं हम सिंगल फेज ट्रांसफार्मर कहते हैं। यह लगभग 250 वोल्ट तक जो होते हैं कार्य करते हैं। जो इनका उपयोग जो होता है घरेलू प्रयोग में किया जाता है, जैसे कि हम जैसे कि हम स्टेबलाइजर वगैरह में, टीवी रिसीवर में, इन्वर्टर में, रेडियो रिसीवर में इनका उपयोग किया जा सकता है। इस तरह हमारा जो ट्रांसफार्मर होता है हमारे घरेलू चीज़ों में भी उपयोग किया जाता है। भले ही आपने देखा ना हो, कभी आप सुधरवाने के लिए जाते हैं तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो ट्रांसफार्मर किस प्रकार दिखता है। और ये हमारे जो होते हैं छोटे ट्रांसफार्मर में भी उपयोग किए जाते हैं और बड़े ट्रांसफार्मर भी हमारी लाइट के ट्रांसमिशन में भी उपयोग किए जाते हैं। तो इस तरह आपको transformer ke bare mein जो कुछ समझ में आ रहा होगा, अच्छे से समझ में आ ही रहा होगा। तो इसके बाद हम बात करेंगे थ्री फेज, मतलब कि थ्री फेज transformer ke bare mein. तो आपको चित्र के माध्यम से आप देख सकते हैं कि सिंगल फेज जो ट्रांसफार्मर जो होता है हमारा इस प्रकार से दिखता है और थ्री फेज का ट्रांसफार्मर जो होता है सिंगल फेज की अपेक्षा जो थोड़ा सा बड़ा होता है, क्योंकि थ्री फेज ट्रांसमिशन में ज़्यादा वोल्टेज होता है जबकि सिंगल फेज में उससे बहुत ही कम होता है। तो थ्री फेज जो होते हैं ज़्यादातर इनका उपयोग किया जाता है थ्री फेज परिणामित्र का, ठीक है। तो अब थ्री फेज परिणामित्र क्या होता है उसके बारे में हम जान लेते हैं। तो थ्री फेज जो होता है एसी सप्लाई पर कार्य करने वाले परिणामित्र होता है, ठीक है। सबसे पहली बात तो थ्री फेज परिणामित्र में जो होता है तीन प्राइमरी और तीन सेकेंडरी वाइंडिंग होती हैं। जैसे आपने चित्र में देखा होगा जो आपको तीन जो दिख रहे होंगे आपको निकले हुए हैं ऐसे, तो वो अपनी तीन प्राइमरी हो जाएंगी और उसके बैक साइड हो जाएंगी तीन सेकेंडरी वाइंडिंग हो जाएंगी। तो ये जो थ्री फेज जो होते हैं ये प्राय जो होते हैं सेल प्रकार की कोर पर बनाए जाते हैं। आगे हम इनके सेल प्रकार की कोर के परिणामित्र के बारे में भी हम चर्चा करेंगे, तो जिससे आपको हर प्रकार से परिणामित्र आपको समझ में आ जाएगा। और कुछ गलती हो रही है, कुछ आपको समझ में नहीं आ रहा तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि हमें यहाँ पर गलती हो रही है, तो हम वहाँ पर सुधार करेंगे और तुरंत आपकी जो समस्या को जो होगा समाधान किया जाएगा। अब इसके बाद हमारा नेक्स्ट आता है परिणामित्र का जो प्रकार होता है आउटपुट वोल्टता के आधार पर। तो आउटपुट वोल्टता के आधार पर पहला हो जाएगा हमारा Step up परिणामित्र हो जाएगा। तो Step up क्या करता है हमारा जो होता है समान आवृत्ति पर निम्न वोल्टेज को Step up से ही समझ में आ रहा है कि यह वोल्टेज को क्या करता है, बढ़ाता है। जब वोल्टेज को बढ़ाता है तो यह क्या करेगा, धारा को क्या करेगा, घटा देगा, निम्न धारा में ही परिवर्तित कर देता है। Step up transformer में जो होता है रेशो का मान जो होता है इकाई से अधिक होता है। इकाई रेशो कैसे निकालेंगे, आउटपुट अपॉन इनपुट। तो आउटपुट तो हमारा ज़्यादा हो रहा है, इनपुट हमारा कम हो रहा है, तो इसलिए इसका इकाई का मान जो हो जाएगा कैसे, हमेशा इकाई से ज़्यादा ही आएगा। तो इसके अपोजिट जो हो जाएगा हमारा Step down हो जाएगा, है ना। Step up में आप समझ सकते हैं कि Step up की जो होती है प्राइमरी वाइंडिंग जो होती है कम होती है, इनके टर्न की संख्या जो होती है कम होती है, और सेकेंडरी वाइंडिंग्स की जो होती है टर्न की संख्या जो होती है अधिक होती है। तो इस तरह आपको समझ में आ गया होगा कि Step up transformer ke bare mein आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। और कहीं भी आपको समझ में नहीं आता तो एक बार वीडियो को पॉज करके आप फिर से बैक जाके आप वो देख सकते हैं और उसको नोट डाउन कर सकते हैं, क्योंकि ये वीडियो जो होती है आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होगी। तो इसलिए जो हमने आपको ये बताए हुए हैं, स्टेप बताए हुए हैं, ये आपको स्टेप बाय स्टेप बताए हैं जिससे आपको समझ में आए, ठीक है। अब इसके बाद बात करेंगे Step down परिणामित्र की। ये लगभग Step up का जो लगभग विपरीत ही होगा, है ना। तो ये क्या करेगा, स्टेप डाउन हो गया ये हमारा, तो Step down जो हो जाएगा हमारा उच्च वोल्टेज को क्या कर देता है, निम्न वोल्टेज में परिवर्तित कर देता है। कहीं हमें Step up करने की जरूरत होती है तो कहीं हमें Step down की जरूरत होती है। तो ये धारा को क्या कर देता है, उच्च कर देता है, धारा को क्या कर देता है, उच्च कर देता है, ठीक है। और इसमें रेशो का मान क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। ट्रांसफार्मर में मतलब Step down transformer में जो रेशो का मान जो हो जाएगा हमारा वो कम हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि इसमें हमारी सेकेंडरी वाइंडिंग में जो हो जाएगा वोल्टेज का मान जो हो जाएगा कम हो जाएगा, जबकि जो हमारी प्राइमरी वाइंडिंग में जो था वोल्टेज का मान वो अधिक था। तो हम इसका रेशो निकालते हैं तो आउटपुट अपॉन इनपुट करते हैं तो हमारा रेशो तो एक से कम ही आएगा। तो इस तरह आपको समझ में आ गया होगा Step down. आपको सिर्फ Step up याद करने की जरूरत है, Step down आपको वैसे ही याद हो जाएगा क्योंकि ये उसका विपरीत ही होता है। अब Step down का हम चित्र के माध्यम से देख लेते हैं कि इसमें जो होता है मैनी टर्न्स होते हैं, प्राइमरी वाइंडिंग्स में ज़्यादा टर्न्स होते हैं, हाई वोल्टेज होता है, लो करंट होता है, ठीक है। तो सेकेंडरी वाइंडिंग में क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा, इसका विपरीत हो जाएगा, ठीक है। फ्यू टर्न्स हो जाएंगे, लो वोल्टेज हो जाएगा, हाई करंट हो जाएगा, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया कि प्राइमरी वाइंडिंग्स में टर्न्स जो होते हैं आप अधिक होते हैं किसमें, Step down में, और सेकेंडरी वाइंडिंग्स में जो हो जाएंगे टर्न्स जो होते हैं उनकी संख्या क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। और सेकेंडरी वाइंडिंग को हम लोड से संयोजित करते हैं और प्राइमरी वाइंडिंग को हम एसी से संयोजित करते हैं ना। जहां हमें Step down मतलब कि हमें जहां वोल्टेज घटाकर प्राप्त होने की जरूरत होती है, आउटपुट में हमें कम वोल्टेज की आवश्यकता होती है, वहां हम Step down transformer का उपयोग करते हैं। तो इस तरह हमें Step down transformer ke bare mein समझ में आ गया होगा। अब हम इसके बाद बात करेंगे हम कोर संरचना आधारित परिणामित्र में। तो सबसे पहले हमारा संरचना कोर के आधार पर हो जाएगा कोर टाइप। तो कोर टाइप में आप देख रहे होंगे प्राइमरी और सेकेंडरी जो होती है ये हो जाएगा आपको कोर फ्लक्स आपको दिख रहा होगा चित्र में, ठीक है। इसमें प्राइमरी और सेकेंडरी वाइंडिंग जो होती है कोर की पृथक पृथक भुजाओं पर होती है। आप चित्र के माध्यम से देख सकते हैं प्राइमरी हमारी अलग है, सेकेंडरी हमारी अलग है। तो ये जो होते हैं थ्री फेज परिणामित्र कोर टाइप के द्वारा बनाए जाते हैं, मतलब कि जो हमारी थ्री फेज परिणामित्र मतलब ट्रांसफार्मर जो होते हैं वो कोर टाइप से ही बनाए जाते हैं, है ना। तो इस तरह आपको कोर टाइप ट्रांसफार्मर जो आपको समझ में आया होगा। तो इसके बाद हम नेक्स्ट कोर के आधार पर जो होता है हमारा अगला ट्रांसफार्मर उसके बारे में हम जानेंगे और उसका भी बहुत ही अच्छा चित्र देखेंगे हम कि चित्र कैसा है। सेल टाइप, जैसे हमारा दूसरा प्रकार आ जाएगा हमारा सेल टाइप। तो सेल टाइप के में आपने देखा होगा कि कोर टाइप और सेल टाइप में क्या अंतर है। तो इसमें देखिए आप प्राइमरी और सेकेंडरी वाइंडिंग जो है एक ही भुजा पर है। क्या है, एक ही भुजा पर, मतलब ये अंतर हो जाएगा हमारा, ठीक है। अब इसमें एक और विशेषता क्या है इसमें कि इसमें जो होती है कोर ई और I type की होती है, मतलब ई और I type की कोर को होती है मिलाकर जो होती है बनाई जाती है। प्राइमरी और सेकेंडरी वाइंडिंग जो होती है कोर के मध्य की भुजा पर होती है, मतलब कि आपको मध्य में दिख रही होगी, दोनों वाइंडिंग जो होती है कोर के मध्य में ही दिख रही होंगी। और इसका प्रयोग कहाँ पर किया जाता है, इसका प्रयोग जो होता है 3 kVA मतलब कि किलो वोल्ट एम्पियर तक की क्षमता वाले सिंगल फेज ट्रांसफार्मर में जो होते हैं सेल टाइप के ट्रांसफार्मर जो होते हैं प्रयोग किए जाते हैं, ठीक है। तो आपको इतना समझ में आ गया हो। अब हम लास्ट बैरी टाइप के ट्रांसफार्मर के बारे में भी हम चर्चा करेंगे। तो बैरी टाइप का सबसे पहले आप चित्र देख लीजिए कि बैरी टाइप जो होता है किस तरह से बनता है।
ठीक है। अब इसमें जो होता है ये कई प्रकार के आयताकार फ्रेम से मिलकर बना होता है। आयताकार फ्रेम इसलिए बनाए जाते हैं ताकि इसकी एक भुजा जो होती है मुख्य कोर के मध्य भाग से गुजरे। और इनकी आपने संरचना देखी होगी, इनकी संरचना जो बनावट जो होती है एक असमतल होती है, ठीक है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपके क्वेश्चन भी बन सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए इनको बहुत ही अच्छे से पढ़िएगा। इनके आकार व कैपेसिटी जो होती है बैरी टाइप की जो होती है इनकी बहुत अधिक होती है, ठीक है। अब इसके बाद हम आप चित्र देख सकते हैं कि कोर टाइप हमारा किस प्रकार से होता है, सेल टाइप हमारा किस टाइप से होता है और बैरी टाइप हमारा किस प्रकार से होता है। तो हमने इन तीनों के बारे में अच्छे से जाना और अच्छे से समझा और हमने इनके महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के बारे में भी हमने किया। तो इसलिए इन महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को आप नोट डाउन भी कर सकते हैं। और हमारे जो ट्रांसफार्मर आते हैं उनके लिए एक हमारा फॉर्मूला भी होता है N/NP। N मतलब कि जो हमारा हुआ है टर्न्स की संख्या, मतलब कि प्राइमरी में टर्न्स की संख्या बटे में क्या हो जाएगा सेकेंडरी में टर्न्स की संख्या, बराबर में जो होता है वोल्टेज प्राइमरी में और बटे में क्या हो जाएगा वोल्टेज सेकेंडरी में। तो कभी कभी पूछा जाता है कि अगर प्राइमरी में इतने टर्न्स हैं और सेकेंडरी में इतने टर्न्स हैं और प्राइमरी का वोल्टेज इतना है तो सेकेंडरी का वोल्टेज कितना होगा, तो ये फॉर्मूला लगा के हम जो है मेजर कर सकते हैं। एक और अन्य परिणामित्र होता है उसको हम बोलते हैं पृथकीकरण परिणामित्र। इसके बारे में भी कभी कभी एग्जाम में पूछा जाता है। इसको बोलते हैं हम आइसोलेशन ट्रांसफार्मर। तो इसके बारे में हम जान लेते हैं कि विद्युत मशीन एवं उपकरणों पर कार्य करने वाले व्यक्तियों के किसी भूदोष युक्त विद्युत उपकरण की मरम्मत करते समय हाथ से छूने पर व्यक्ति को विद्युत का झटका लग सकता है। इसलिए ऐसी स्थिति पैदा ना हो इसके लिए हम जो करते हैं आइसोलेशन ट्रांसफार्मर का प्रयोग करते हैं। इसका प्रयोग क्यों करते हैं? क्योंकि इसकी प्राइमरी एवं सेकेंडरी वाइंडिंग का जो टर्न अनुपात जो होता है 1:1 होता है, इसलिए इससे जो होता है विद्युत झटका नहीं लगता है व्यक्ति को जो मरम्मत कर रहे हैं, इसलिए आइसोलेशन का प्रयोग किया जाता है। अब हम जान लेते हैं कि परिणामित्र से हमें परिणामित्र में जो होती हैं कौन कौन सी हानियाँ होती हैं, ठीक है। तो परिणामित्र जो होती है सबसे पहले हमें पता है, हमने पहले ही वीडियो में चर्चा की थी कि ये एक स्टैटिक डिवाइस है, ठीक है, स्टैटिक मशीन है और यह अन्य घूर्णन मशीन की तरह इसमें वायु एवं घर्षण हानियाँ नहीं होती हैं, ठीक है। अब परिणामित्र में केवल जो होती हैं इसके कोर और लोहे हानियाँ, कोर या लोहे हानियाँ या ताम्र हानियाँ होती हैं, क्योंकि इनका ताम्र का भी हम यूज करते हैं, वाइंडिंग में जो होते हैं ताम्र का यूज करते हैं। तो कोर या लोहे हानियाँ हो गई हमारी पहली और दूसरी हो जाएगी हमारी ताम्र हानि। तो हम एक एक करके दोनों हानियों के बारे में समझ लेते हैं और इनको कम कैसे किया जाता है उनके बारे में हम समझ लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले कोर या लोहे हानियाँ जो होती हैं हमारी दो प्रकार की होती हैं। कौन कौन सी होती हैं? सबसे पहले कोर और लोहे हानियों को देखते हैं हम किसके द्वारा, ओपन सर्किट टेस्ट के द्वारा हम करते हैं, मेजर करते हैं, ठीक है। अब ये दो प्रकार की होती हैं। पहली हो जाएगी हमारी हिस्टेरिसिस हानियाँ। अब हिस्टेरिसिस हानियाँ को जो होता है कम करने के लिए जो होती हैं हमारी जो पत्तियां हैं उनको पत्तियों में जो होता है लोहे के साथ 4% सिलिकॉन मिलाकर लोहा सिलिकॉन मिश्र धातु से निर्मित कोर प्रयोग की जाती है। जो पत्तियां हम जो यूज करते हैं, कोर जो यूज करते हैं, उसमें हम 4% कम से कम सिलिकॉन का उपयोग करके उन पत्तियों का निर्माण करते हैं, जिससे हिस्टेरिसिस हानियाँ हमारी जो हो जाती हैं कम हो जाती हैं, ठीक है। अब इसके बाद हम बात करेंगे एडी करंट की, मतलब कि भंवरधारा हानियाँ की। तो भंवरधारा हानियाँ के मान को कम करने के लिए परिणामित्र कोर को पतली पतली एकत्रित करके बनाया जाता है। कैसे करके? पतली पतली एकत्रित करके बनाया जाता है, ठीक है। प्रत्येक परत की दोनों सतह को क्या करते हैं, इंसुलेटिंग वार्निश का लेप चढ़ाया जाता है। क्या, जैसे हम लेमिनेशन कहते हैं ना, तो लेमिनेशन की हमने मोटाई भी पढ़ी हुई है, ठीक है। तो और लेमिनेशन लगने के बाद उसकी पत्ती की मोटाई कितनी हो जाती है वो भी हमने पढ़ा हुआ है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको हमेशा याद रखना है, ये परीक्षा में कभी भी पूछे जा सकते हैं। अब इसके बाद हम बात करेंगे ताम्रहानियाँ। तो ताम्रहानियाँ जो होती हैं परिणामित्र वाइंडिंग्स के जो होते हैं प्रतिरोध और उसमें प्रवाहित होने वाली जो होती है धारा और वोल्टेज के कारण जो होता है, धारा के कारण जो होता है परिणामित्र में जो होती हैं ताम्रहानियाँ होती हैं, ठीक है, ताम्रहानियाँ होती हैं। तो ताम्रहानियाँ के बारे में हमने इतना जाना। अब इसके बाद हमें सबसे पहले महत्वपूर्ण चीज़ जो याद करनी है, हमेशा हमें याद होना चाहिए, यदि परिणामित्र का विद्युत भार आधा हो तब ताम्रहानियाँ जो हो जाएंगी 1/4 कम हो जाएंगी। अगर भार जो आधा है तो उसका 1/4 गुना कम हो जाएंगी ताम्रहानियाँ। यदि भार दुगना है तो जो हानियाँ जो हो जाएंगी हमारी 4 गुनी हो जाएंगी। अब कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों पर हम बात कर लेते हैं, जैसे कि ट्रांसफार्मर की दक्षता अधिकतम कब होती है, जब ताम्रहानियाँ और लोहे हानियाँ, कोर हानियाँ जो होती हैं समान होती हैं, ठीक है। और लोहे हानियाँ शून्य भार से पूर्ण भार तक जो होती हैं समान होती हैं, जबकि ताम्रहानियाँ जो होती हैं विद्युत भार के साथ जो होती हैं बदलती रहती हैं। मतलब कि ताम्रहानियाँ जो होती हैं कांस्टेबल नहीं होती, कांस्टेबल बोल दिया हमने, कांस्टेंट नहीं होती हैं, ठीक है। तो इतना आपको समझ में आ गया होगा। अब इसके बाद हम नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे। तो आदर्श जो होती है ट्रांसफार्मर की जो होती है दक्षता जो होती है 100% होती है, और ऑटो ट्रांसफार्मर की दक्षता जो होती है 99% होती है, और स्टैंडर्ड ट्रांसफार्मर की 98% होती है। और ट्रांसफार्मर की रेटिंग जो होती है VA या KVA में, मतलब कि किलो वोल्ट एम्पियर में मापी जाती है। तो इस तरह आपको ये वीडियो अगर अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। Thank you दोस्तों।